आगे बढ़ते हैं, राजसो मंत्री अमराराम आज बीकानेर पहुंचे, सरक्टाउस में बीचे बिनेताओं ने मंत्री अमराराम से मुलाखात की वस्ट इंडिया से खास बातचीत में अमराराम ने कहा कि न्याए आपके द्वार अभियान लाप्रद साबित हो रहा है सालों से अटके मामलों का निस्तारण हो रहा है इन दिनों न्याए आपके द्वार पार सरकार का भी फोकस है और राजसो को लेकर हमेशा एक बात कही जाती रही थी करप्शन बहुत है कुछ डिटाइशन किया गया है, कुछ नवाचार भी हुए है नियाए आपके द्वार, क्या वाकई जो लक्षे था वहां तक बढ़ पा रहे है यह ऐसा है कि नियाए आपके द्वार पार पिछले तीन सालों में जो एक ग्रोड के करीब जो है प्रकरणों का निस्तारण हुआ था और यह चौता है तो हमारी युश्रिश्ट्री मुख्य मंत्री मसंद्राजी ने यह शोचा, यह उनकी शोच है कि गाउं के अंदर जो किशान है, वो अदाल्पम के चकर कारण करके, अपने धंका तो अबवे करते ही है लेकिन उनको फुर्फ जो निया मिलना चाहिए, वो निया भी नहीं बिलता है अब लोग चरा रहे हैं, लेकिन एक जब मैं आकड़े देखता हूँ ना, तो फिर एक सवाल मन में कौन जाता है जैसे आपने बताए, एक करोड़ हुआ, अभी लाकों में जा रहा है, तो क्या सामान ने दिनों में, ये जो अपनी मसीनरी है, ये काम बिलकुल नहीं करती है ऐसे बात नहीं है, अज़सामाने दिनों में भी काम करती है अपने सुधी करेंगे तो अदालतों में लोग कम जाना सुरू हो गया क्योंकि उदेख्टेमा जाके तो वकील भी करेंगे, खर्चा भी होगा अब जो हम कुशिश करेंगे कि हर गाउं के अंदर हर पंचायत में पटवरी लगे कि अगये दुर्टेमा जो पहले बटती मेंगे थी, सारी बटती हम कोई करना पड़ रही है, यह बात सचह है कि कमी यह नहीं धोर आम नहीं सरे काम ले रहे है》 अगर कोई कोई नहीं है तो हम आराई को भी लूप पावर देखर को काम कर रहे हैं कि आपका जो अन्भव है जिस तरह से राजनीती में एले भी मंत्री रहे आप तो पॉलिटिकल सवाल बनता है आपसे अभी तक हमने विभाग की बात की क्या भाजबा को अशोक परनामी का उत्तरादीकारी ढूंडने में इतना वक्त लगेगा यह सोचा था क्या देखिए ऐस है कि यह तो अपने पार्टी की अंदूरी बात है इस बारे में में कुछ ने करता शंक्तन काम करें अब उन्होंने जो है अपना पार्टी के अनुसार दे दिया तो ऐसा है कि जो भी हो तो ठीक होगा इसी कोई बात भी है